सिधार्थ शुकला के फैंस को इस बात की शिकायत थी कि उन्हें सिधार्थ शुकला का चहरा आखरी बार क्यूं नहीं दिखाया गया क्यूं सिधार्थ की अंतिम रस्मों के दौरान सिधार्थ को कूपर अस्पताल से शम्शान भूमी लाने के दौरान सिधार्थ के पार्तिव शरीर को सफेद चादर से पूरे तरीके से लपेट दिया गया बतादे कि इस बात का जवाब अब के आर के ने दिया है जीहां कमाल राशिद खान ने अपनी एक पोस्ट के जरीए बताया कि सिधार्थ शुकला के बिग बोसों से जुड़े दोस्तों ने सिधार्थ के परिवार से विनती की कि एक बार उन्हें सिधार्थ का चेहरा देख पाएं बतादें कि क्यार्के के हिसाब से परिवार ने सिधार्थ शुक्ला का चहरा इसलिए नहीं दिखाया क्यूंकि परिवार नहीं चाहता था कि कोई इस तरीके से सिधार्थ के चहरे की तस्वीर ले ले बतादें कि क्यार्के ने ये भी कहा कि परिवार की इस बात पर दो के दोस्तों को नहीं देखने दिया सिधार्थ की मां और उनका परिवार ये बहुत अच्छे से जानता था कि सिधार्थ कितने प्राइवेट इंसान हैं वो नहीं चाहते थे कि सिधार्थ की ऐसी तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हो वही के आरके ने ये भी कहा कि एक दिन अस्पताल में रहने की वजह से ऐसा हो सकता है कि सिध्धार्थ का चहरा नीला या काला पड़ गया हो तो कमाल आरखान की अनुसार ये थी वज़ा थी कि सिध्धार्थ शुकला का चहरा अंतिम रस्मों के दोरान दोस्त और रिष्टेदार नहीं देख पाए पाइनल काट निउस्टेस्क झाल आरखान के दोरान की अनुसार ये रस्मों के दोस्त पाए